नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. बहुत अच्छा एक क्वेश्चन किए क्वेश्चन किया है एक सब्सक्राइबर ने। आ, ये टॉपिक पर आते हैं आ, हम लोग। बेसिकली हम लोग मीडी के ऊपर अभी चर्चा करेंगे और मीडी के ऊपर ही जाएंगे और जितना सारा काम करेंगे वो मीडी का टच भी रहेगा उसमें। नॉर्मली हम लोग ऑडियो लेके बहुत सारा ट्यूटोरियल बनाया है, बहुत कुछ किया है, मगर अभी मीडी लेके कुछ करेंगे, उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके लॉजिक का चालू करेंगे। लॉजिक का बहुत सारा डिमांड है जो डिमांड हम फुलफिल कर नहीं पा रहा है। बेसिकली हमारा जो मैकबुक प्रो है, मैकबुक प्रो में लॉजिक 10.5 जो हमारा वर्जन है, हम बहुत बहुत पुराना लैपटॉप है, इसीलिए उसका जो ओएस है बेसिकली कैटालिना जो है, तो कैटालिना लोड नहीं हो पा रहा है, तो हम दूसरा तरीका एक किया है, तो उसका हिसाब से हम दिखाएंगे। लॉजिक प्रो का बहुत ही डिमांड है और बहुत सारा लोग लॉजिक प्रो ऐसे ही सीखना चाहते हैं जैसे हम Cubase, Nuendo, Ableton, Pro Tools ऐसे सिखाते हैं। तो चलिए आज का जो टॉपिक है, टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है और उन्होंने फॉलो किए हैं अपने, बहुत सारा लोगों ने ऐसा कुछ टॉपिक बोला नहीं है। जैसे कि अगर हम लोग इधर मिडी लेंगे तो मिडी में ओनली सी क्यों दिखाते हैं? देखिए ओनली सी दिखाते हैं, C three, C two, C one, C zero, C minus one ऐसा दिखाता है। तो इसका बाद भी तो होना चाहिए, normally C D E F G A B ऐसा भी हो, ऐसा होना चाहिए, मगर नहीं दिखाते हैं। तो ये दो, दो कारण के लिए होता है। नॉर्मली मिडी क्यूबेस में हम लोग देखा है आ, और नहीं भी देखा है, ऐसा भी होता है, हो सकता है। जैसे कि हम लोग इधर कोई नोट काट दिया तो नोट काटने के बाद नोट दिखा रहा है, हो रहा है, नोट काटने के बाद नोट दिखा रहा है, जी है, एफ है, जी है, एफ है, जी है, एफ है, ऐसा ऐसा ई है, ए है, ऐसा ऐसा दिखा रहा है, मगर नोट काटने का पहले तो कुछ नहीं दिखा रहा। तो ये नॉर्मली मिडी का दो प्लेटफॉर्म अलग अलग होता है। जैसे कि एक होता है नॉर्मल पियानो रो, रोल और एक होता है ड्रम एडिटर रोल। तो जो हम लोग, हम बहुत दिन पहले एक ट्यूटोरियल दिया था अपने, शायद आप लोगों ने शायद देखा नहीं है, हो सकता है देखा नहीं है, क्योंकि क्या है, हम लोग जब आ, कोई भी कॉम्पोजिशन बनाते हैं ना, हम लोग एक अप, अपना खुद चीज़ हम लोग बना सकते हैं। जैसे कि हम थोड़ा सा पेंट में समझा देते हैं। तो मान लीजिए एक ड्रम मैप है, ठीक है, ये हमारा खुद ड्रम मैप है, तो ये एम लिखा लिख देता है, तो ये हमारा खुद ड्रम मैप है। तो उसमें क्या है, उसमें एडिक्टिव ड्रम्स का कुछ टोन्स है, स्टाइलस का कुछ टोन्स है, ईजे ड्रमर का कुछ टोन्स है, सुपीरियर ड्रमर का कुछ टोन्स है, मतलब अलग अलग बहुत सारा ड्रमर का कुछ टोन्स है जो हमने एक हमारा कस्टमाइज लाइब्रेरी बनाया है। जब उसको हम लोग इंपोर्ट करेंगे नहीं तो उसको हम लोग खोलेंगे तो ऑटोमेटिकली वो जगह, वो वीएसटी भी खुल जाएगा और मैप भी सेटिंग हो जाएगा। जैसे कि जो जगह पर सी वन में अगर हम इजे ड्रमर को दिए हैं, नहीं तो एडिक्टिव ड्रम्स को दिए हैं, सी वन में एडिक्टिव ड्रम्स का नोट बजेगा, मगर सैकर जो लगाया है वो इजे ड्रमर में लगाया है, तो सी वन का बाद ही एक्चुअली आते हैं सी शार्प वन, तो सी शार्प वन में हम सैकर लगा दिया, वो एक्चुअली एडिक्टिव ड्रम से नहीं चल रहा है, वो चल रहा है इजे ड्रमर से। ऐसा हम दिए है एक ट्यूटोरियल, फिर भी हम देंगे, बाद में देंगे, बाद में देंगे मतलब समझा देंगे इसमें कैसे करते हैं। तो देखिए टॉपिक का अनुसार हम क्या करते हैं, इधर जो हम सेटिंग किया है ये सेटिंग का हिसाब से अगर हम लोग इसको सिलेक्ट करके मिडी के अंदर जाके ओपन ड्रम एडिटर अगर करेंगे तो हम लोग आसानी से देख सकते हैं आ, कौन सा क्या नोट है। बजेगा पियानो ही, पियानो ही बजेगा। और इसमें सुविधा भी है, जैसे कि देखिए जो जगह में हम लोग नोट क्रिएट कर रहे हैं वो नोट पर क्लिक करने से ऑटोमेटिकली वो डिलीट हो जा रहा है, ठीक है। तो अभी क्या है, ड्रम के लिए काम में लगता है और कोई भी इंस्ट्रूमेंट के लिए काम में लगता है, और इसका नोटेशन भी बैकग्राउंड में फॉलो हो जाता है। जैसे कि अगर आप लोग खोलोगे स्कोर एडिटर अगर खोलोगे तो देखो नोटेशन भी हो गया है, मतलब हम लोगों को नोटेशन करने का ज़रूरत है ही नहीं। हम लोग इसको प्रिंट अगर करेंगे तो ये नोटेशन बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर प्रिंट कर नहीं पा रहे हो, जैसे हम लोग अगर सेटिंग में जाएंगे इसका प्रिंट का ऑप्शन नहीं है, इधर से फाइल में जाएंगे इसका प्रिंट का ऑप्शन है, तो प्रिंट का ऑप्शन जब हम लोग मारेंगे प्रिंट तो प्रिंट हो जाएगा, तो ये पूरा नोटेशन आपका पास चला जाएगा। तो और भी एक काम कर सकते हो, नहीं तो आप लोग स्क्रीनशॉट बना के प्रिंट कर सकते हो। जैसे कि drum editor sorry score editor हम लोग खोल लिया है, इसको स्क्रीनशॉट ले लिया है, इसको लेके ऐसा हम लोग पेज को स्क्रीनशॉट बना सकते हैं, बाद में हम लोग प्रिंट भी कर सकते हैं। और कोई भी ऐसा ऐसा करके नोट का सम, नोट को हम समझा भी देंगे, क्योंकि थोड़ा थोड़ा करके आप लोगों को कीबोर्ड भी सीखना पड़ेगा, तो वो भी हम थोड़ा थोड़ा करके <laughs> सिखाएंगे। आ, एक दिन में तो होगा नहीं, एक एक करके जाएगा, क्योंकि इतना सारा सब्जेक्ट लेके हम ट्यूटोरियल बना रहे हैं तो थोड़ा सा टाइम तो लगेगा। तो ये जब हम लोग इसको ओपन करेंगे एज ए ड्रम एडिटर, तब हम लोगों को कुछ नोट नहीं देने से भी, जैसे कि हम इसको पूरा डिलीट कर देते हैं, कुछ नोट नहीं देने से भी हमको दिखाएगा ये सी टू है, ये सी टू है, बी वन है, तो नीचे में जाओगे एफ है, एफ थ्री है, जी थ्री है, तो ये आसानी से आप इसको कर सकते हो। और इसमें आप लोग आप लोगों को काफ़ी कुछ सुविधा भी मिलेगा, जैसे कि एक्सप्रेशन मैप, एक्सप्रेशन मैप का बारे में एक रिक्वेस्ट किया है, उसके बारे में हम लोग बोलेंगे। एक्सप्रेशन मैप का ऊपर एक बड़ा लंबा सा ट्यूटोरियल होगा। क्वांटाइज भी देखिए, स्विंग भी हो जाएगा, ग्रिड हो जाएगा, उसके बाद क्यू हो जाएगा, उसके बाद रैंडमाइज हो जाएगा। उसके बाद लेंथ का हिसाब से आप लोग अगर करोगे तो लेंथ भी बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा, मतलब सब कुछ इधर से कर सकते हो, मगर आप लोगों को खोल लेना पड़ेगा। और हम लोग सेटिंग भी कर सकते हैं, जैसे कि अगर हम लोग इसको डबल क्लिक मारेंगे तो ये नीचे में ड्रम एडिटर ही खुल जाएगा, ऐसा भी हम लोग सेटिंग कर सकते हैं। तो वो सेटिंग हमको देख के आप लोगों को कंफर्म बोलना पड़ेगा। एक्चुअली कंफर्म नहीं होने से हम ट्यूटोरियल देता ही नहीं है, तो उसको देख के हम लोग बोलेंगे। तो ये हो गया ड्रम का हिसाब से। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये एक्चुअली, इसीलिए फर्स्ट हम इसको चालू किया। आ, पहले से ही मतलब हमको बहुत अच्छा लगा इस टाइप का क्वेश्चन किया है। और एक बात, अच्छा ये तो ट्यूटोरियल ये तो ठीक है, तो ख़त्म हो गया। और एक बात है, बहुत सारा लोग एक्चुअली हमारा चैनल में जाके, ये जो चैनल है, चैनल में जाके ये हम लोग जो चैनल में योर चैनल में जा रहे हैं तो इधर ज्वाइन कर नहीं पा रहा है, बहुत सारा लोग कर नहीं पा रहे है। ज्वाइन मानने से उसका दिक्कत हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, और मतलब बहुत सारा लोगों को डेबिट कार्ड है भी नहीं है, ऐसा भी होता है क्योंकि डेबिट कार्ड है नहीं उसका पास, वो जस्ट ओनली Paytm यूज़ करता है, नहीं तो नॉर्मल जो ये होता है गूगल पे हो सकता है, Phone Pay हो सकता है, ऐसे यूज़ करता है। तो नेचुरली जो जिसका पास है नहीं क्रेडिट कार्ड तो वो 159 दे नहीं पाएंगे। तो इसीलिए हम एक तरीका सोचा है, तो इसको थोड़ा सा आ, आप, आप लोगों का साथ शेयर कर दे रहा है। अगर आप लोग चाहो तो, तो हम इस, इस ट्यूटोरियल से मतलब हर क्वेश्चन का, हर क्वेश्चन का आ, हम आ, आप लोगों को मतलब क्वेश्चन का हिसाब से आप लोगों को बोलेंगे इसका क्या आ, कैसे, कैसे इसको सॉल्व कर पाओगे, मगर हमको थोड़ा सपोर्ट करना पड़ेगा, थोड़ा सा सपोर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए आ, हम भी बहुत मेहनत करके ट्यूटोरियल बना रहे हैं और आप लोगों अभी तक जितना सारा क्वेश्चन हमको किए हैं, हम कोशिश किए हैं आप लोगों को ऑलमोस्ट 99% तक आप लोगों को बोलने का, ऑलमोस्ट हम कोशिश किए हैं, मतलब हम आ, दिखा दिया है, करके दिखा दिया है। और इसके लिए हम ऐसा नहीं बोल रहे हैं आप लोगों को, मतलब हाँ, कुछ आ, हमको थोड़ा सा सपोर्ट करना पड़ेगा। तो इसीलिए हम एक नंबर दे रहे हैं, नॉर्मली हमारा Paytm नंबर इस, इस ट्यूटोरियल से नीचे में आप लोगों को मिलेगा, हमारा bank account number, Paytm, Paytm ID, उसके बाद Phone Pay, Google पे सब कुछ मिल जाएगा। अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है, हमारा ये कोशिश अच्छा लग रहा है, तो थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा, क्योंकि क्या है इसमें हमको भी सुविधा होगा। क्योंकि हम लोग जब गूगल में, यूट्यूब में जब यूट्यूबर हिसाब से एक्चुअली होता है, तो यूट्यूब का अभी नया जो पॉलिसी हो गया, ये थोड़ा सा काफ़ी मुश्किल है, यूट्यूब से थोड़ा सा पैसा कमाने का काफ़ी मुश्किल है। तो इसीलिए हम लोग चाहते हैं क्या आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करें।
ठीक है, कुछ भी जिसका जो मर्जी है वो डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसका हिसाब से हम हमको भी बहुत खुशी मिलेगा और आप लोगों को थोड़ा थोड़ा करके सॉल्व करते जाएंगे। और जो लोग ज्वाइन किया है, ठीक है, उसके लिए हम वो नहीं बोल रहे, वो लोग ज्वाइन किए हैं वन महीने के लिए, महीने के लिए, वो तो वो तो मेंबर बन गया है हमारा, उसके लिए हम उस, उसका अलग से ट्यूटोरियल भी देते हैं। बहुत सारे लोग ज्वाइन किए हैं तो उसको अलग से ट्यूटोरियल देते हैं, मगर जो कर नहीं पा रहा है और वैसे दिक्कत में जा नहीं चाहते हैं, ठीक है, वो ज्वाइन करके क्या फ़ायदा है, ठीक है, हम दे देते हैं, ऐसा टाइप का। जिसका जो हम ये नहीं बोल रहे वन फिफ्टी नाइन रुपीज़ ही देना पड़ेगा, ऐसा बात नहीं है। कुछ लोग हंड्रेड रुपीज़ दे सकते हो, मिनिमम फिफ्टी रुपीज़ से अप टू आप लोगों को जो मन चाहे कर सकते हो। तो ये हमारा कोशिश जारी रहेगा, आप लोग थोड़ा सा कोशिश कीजिए, अगर हो सके तो बहुत अच्छा होगा। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video.